हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएंगे karela की बहुत ही डिलीशियस रेसिपी। आप सोचेंगे karela और वो भी डिलीशियस, हाँ बिल्कुल सही सुना, karela तो बिल्कुल ये कड़वे नहीं बनेंगे। जिन्हें karela पसंद नहीं है वो भी बड़े चाव से खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पे हमने ये karela लिए हैं, आधा केजी karela हैं। इन्हें हमने अच्छे से धो लिया है और इस तरह से हम इन्हें काट लेंगे। फिर इसे बीच से इस तरह से काट लेंगे। देखिए इस तरह से हमने karela को काट लिया है। अगर बीज हो तो आप बीज को निकाल सकते हो। इस तरह से हमने karela काट लिए हैं। यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें हमने एक गिलास पानी गर्म कर लिया है। अब इसमें हम एक karela डाल दिए। कुछ karela हमने इस तरह से काटे और इनके बीज भी निकाल दिए हैं। देखिए इस तरह से इसे हम अस्सी परसेंट तक कुक करेंगे। इसे थोड़े से मसाले डाल लेते हैं, तो थोड़ी सी हल्दी, नमक डाल दिया, इसे मिक्स कर लेंगे। तो इसे हम ढक देंगे। यहाँ पे हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ खड़े मसाले ले रहे हैं। यहाँ पे एक टीस्पून हमने सौंफ ली है, दो टीस्पून धनिया, दस बारह मेथी के दाने लिए हैं, इसे भी डाल देंगे। और दस बारह ही हमने काली मिर्च के दाने लिए हैं और ये लाल मिर्च लिए, लाल मिर्च अपने टेस्ट के अनुसार ले लें। और इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर उबाल लेंगे अच्छे से, जिससे मसाले हमारे अच्छे से फूल जाएंगे। अब karela को देख लेते हैं। तो karela हम काट कर देख लेंगे, इससे हमें पता चल जाएगा कि karela हमारा पक गया है, ज़्यादा नहीं गलाना है। तो इधर हम मसाले देख लेते हैं। मसाले को हमने स्लो फ्लेम पर ही इसे हम पका रहे हैं, जिससे मसाले अच्छे से हमारे पिस जाएंगे। तो karela हम निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे हम प्याज काट लेते हैं। तो यहाँ पे चार प्याज, कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं। इस तरह से आप मसाले वाले karela बनाएंगे तो सच में सभी आपकी तारीफ़ करेंगे और सबको बहुत पसंद आएंगे। बच्चे अक्सर karela खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन वो भी बड़े चाव से खाएंगे। एक बार इस तरह से बनाकर तो देखिए। तो यहाँ पे हमने प्याज इस तरह से रफली काट लिया है और लहसुन भी काट लिया है। अब यहाँ पे थोड़े से हमने कच्चे आम लिए हैं। मसालों को हम ग्राइंडर जार में डालकर, प्याज डालकर और ये कच्चा आम इसको भी डाल देंगे।
और इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने पीस लिया है। अब कढ़ाई में हमने ऑयल ले लिया है और करेले को हमने अच्छे से इसका पानी निकाल दिया है। कढ़ाई में हम ऑयल डाल देंगे। तो हमने यहाँ पे ऑयल डाल दिया है, ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें हम करेले डाल देंगे। करेले को हमें फ्राई करना है। गैस की फ्लेम हमने स्लो रखी, गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखी है। करेले को हम अलटते पलटते सेक लेंगे, अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। देखिए इस तरह से करेले को हम फ्राई कर लेंगे। करेले हमारे फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब एक पैन में हमने वही वाला ऑयल डाल दिया है। अब इसमें हम मसाला डाल देंगे। मसाले को हम अच्छे से पहले हमें भूनना है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। तो मसाले को हम अच्छे से भून लिया है। अब यहाँ पे थोड़ी सी हमने इसमें हींग डाली है और हल्दी डाली एक टीस्पून। इसे भी मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे और टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। आधा टीस्पून हमने यहाँ पे बेसन लिया है। बेसन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक बार इस तरह से आप बना के ज़रूर देखें। तो इसे भी हम स्लो फ्लेम पर मसाले के साथ भून लिया है। अब इसमें हमने जो करेले भुने थे ना, इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मसाले में मिक्स कर देंगे। स्लो फ्लेम पर ही हम इसे और पाँच से छः मिनट मसाले के साथ अच्छे से भूनेंगे ढककर। तो हमने इसे ढक दिया है। बीच में हमने एक बार और इसे चलाया था। तो देखिए शानदार करेले हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। ये कड़वे बिल्कुल नहीं बनते हैं। एक बार ज़रूर इस तरह से बनाकर देखें। तो देखिए कितनी शानदार करेले की सब्जी बनकर हमारी तैयार हो गई है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक से सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye.